दोस्तों, कैसे हैं आप? मेरा नाम मोहम्मद इसहाक है और आप देख रहे हैं ishaq pk technical। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि refrigerator के करंट को किस तरह कम किया जा सकता है। तो चलते हैं अपनी वीडियो की तरफ।
जी तो दोस्तों, सबसे पहले इसके वोल्टेज चेक करेंगे कितने वोल्टेज आ रहे हैं इस वक्त। इस वक्त हमारे पास आ रहे हैं दो सौ ग्यारह बारह वोल्टेज हैं। वोल्टेज चेक करने के बाद इसको हम अम्पेयर पे लगाते हैं कि कितने अम्पेयर ले रही है ये fridge. ये एक बटा आठ का कंप्रेसर लगा हुआ है इसको, और तकरीबन ये बड़ी fridge जितना करंट ले रही है। सिंगल डोर fridge है ये। तो ये हम इसको अम्पेयर आपको चेक करके बताते हैं। इसको अम्पेयर पे एडजस्ट करते हैं हम अपने क्लम्प मीटर को। ये हमने अम्पेयर पे एडजस्ट किया है, point eight, point eight seven तकरीबन इसका करंट है। तो ये इतने अम्पेयर ले रही है, ज़ीरो पॉइंट सेवन एम्पेयर करंट ले रही है इस वक्त ये। तो इसके करंट को हम आपको कम करने का तरीका बताते हैं। हमारी वीडियो को पूरा वॉच कीजिएगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है तो आप अच्छे अच्छे कमेंट कीजिएगा हमें, और लाइक भी कीजिएगा। तो चलते हैं आगे हम अगले प्रोसीजर की तरफ। जी देखें पॉइंट सेवन पे अभी तक खड़ा है इसका करंट। ये देखें जी, छोटी सी fridge है, सिंगल डोर है तकरीबन। ये मैं आपको फ्रंट से भी चेक करवाता हूँ। ये देखें, छोटी fridge है, सिंगल डोर। ये तकरीबन बड़ी fridge जितना करंट ले रही है। fridge चाहे बड़ा हो या छोटा हो, करंट की जो कंजप्शन है, उसकी करंट की जो खपत है वो तकरीबन सेम ही होती है। तकरीबन पॉइंट ये ज़ीरो पॉइंट सेवन ले रही है, और जो बड़ी fridge होती है वो तकरीबन ज़ीरो पॉइंट नाइन या एक अम्पेयर करंट लेती है। तो इतना ख़ास फ़र्क नहीं है। तो हम आपको इसको तकरीबन आधा करंट कम करके दिखाएंगे। ये मैंने कैपेसिटर रखा हुआ है पहले ही इसके। जी तो सबसे पहले इसका स्विच ऑफ़ करें। स्विच ऑफ़ करने के बाद इसकी जो रिले लगी हुई है उसको उतारना है। रिले को उतार के इसके जो कैपेसिटर के पॉइंट हैं दोनों, इसके साथ मैंने ऑलरेडी पहले ही थिम्बल लगा लिए थे ताकि वीडियो ज़्यादा लंबी ना हो। ये हमने लगाया है फोर यू एफ का कैपेसिटर। ये रनिंग कैपेसिटर है चार यू एफ का। इसको लगाते हैं तो आपको चेक करके दिखाते हैं कि कितने एम्पेयर करंट अब ले रही है fridge. ये देखें ज़ीरो। जी तो दोस्तों थिम्बल हमने लगा ली है कैपेसिटर को। वीडियो हमने इसलिए शॉर्ट की है ताकि वीडियो ज़्यादा लंबी ना हो।
रिले उतारने के बाद एक सिरा आपने स्टार्टिंग पे लगाना है और दूसरा कैपेसिटर का न्यूट्रल पे लगाना है। रिले की, ये डैनफॉस की रिले है हमारे पास। ये देखें जी, रिले आप, मैं आपको वाज़ेह करके दिखाता हूँ ज़रा इसके पॉइंट्स। ये कॉमन पॉइंट है इसका कंप्रेसर का, और ये इसका लाइन है, इस तरफ इसकी न्यूट्रल है, और ये इसका स्टार्टिंग पॉइंट है। सबसे पहले आपने कॉमन की वायर लगानी है आप रिले के ऊपर। ये कॉमन की वायर लग गई इसके ऊपर, और अब इसको आपने न्यूट्रल लगानी है। ये न्यूट्रल का थोड़ा थिम्बल दबा हुआ है, इसको हम ठीक करेंगे जी। तो ये ओके हो गया। अब इसके ऊपर न्यूट्रल की वायर लगा दें। ये आप घर पे आसानी से कर सकते हैं अगर आपको थोड़ा बहुत इलेक्ट्रिकल का नॉलेज है। सेफ्टी इसमें ज़रूरी है दोस्तों, सेफ्टी का ख्याल रखें क्योंकि electricity का काम है जी। तो ये मैंने लीड्स लगाते हैं मीटर को, ठीक हो गया। न्यूट्रल आपस में कांटेक्ट है रिले के ऊपर। बाज़ औक़ात ये होता है कि न्यूट्रल और रिले की न्यूट्रल आपस में कांटेक्ट नहीं होती, ये ऑलरेडी कांटेक्ट है। अब हमने जो न्यूट्रल लगाना है जी कैपेसिटर का, ये देखें एक न्यूट्रल पे लग गया, ये न्यूट्रल पे आ गया, और दूसरा सिरा जो है जी ये हमने स्टार्टिंग के ऊपर लगाना है। ये आ गया जी स्टार्टिंग के ऊपर। ठीक है दोस्तों, लूज़ नहीं होना चाहिए थिम्बल, कोई भी अगर लगाएं आप थिम्बल लूज़ ना हो, क्योंकि लूजिंग की वजह से जब भी कंप्रेसर ख़राब होता है आपका लूजिंग की वजह से होता है। तो ये अब मैं आपको इसका करंट चेक करके दिखाता हूँ। fridge का स्विच लगाएं, ऑन करें जी, ये देखें कितना आ गया जी, ज़ीरो पॉइंट सिक्स। अभी और डाउन आएगा इसका, और नीचे आएगा इसका एम्पेयर। देखें जी ये आ गए हैं ज़ीरो पॉइंट फाइव के ऊपर। ये जैसे जैसे चलेगी तकरीबन आधा घंटा लेगी ये fridge, तो ये तकरीबन ज़ीरो पॉइंट फोर पे आ जाएगा इसका जो करंट है। तो दोस्तों देखा आपने कैसे इसको हम इसके करंट को कम कर सकते हैं। ये बहुत ही आसान फार्मूला है। ये छोटा कंप्रेसर है लेकिन ज़ीरो पॉइंट फाइव फोर एम्पेयर, तकरीबन ज़ीरो पॉइंट फाइव एम्पेयर इसका करंट आ गया है। पहले ले रहा था ये ज़ीरो पॉइंट एट, अब ले रहा है ज़ीरो पॉइंट फाइव। जैसे जैसे ये चलेगा इसका करंट जो है वो कम होता जाएगा, तकरीबन ये ज़ीरो पॉइंट फोर पे आकर रुक जाता है। मैंने ऑलरेडी चला के चेक किया है, ज़ीरो पॉइंट फोर के ऊपर इसका करंट रुक जाता है। इससे आपके कंप्रेसर की जो लाइफ है वो बहुत ज़्यादा हो जाती है। और अपने fridge के साथ स्टेबलाइज़र ज़रूर लगाएं। स्टेबलाइज़र का ये फ़ायदा होता है कि जब वोल्टेज पीछे से कम आ रहे होते हैं तो वो हमें पूरे करके देता है। अगर स्टेबलाइज़र आप नहीं अफोर्ड कर सकते तो उसके साथ मुहाफ़िज़ स्विच लगाएं। उसमें तीन मिनट का ऑप्शन होता है कि जब भी लाइट आए जाएगी या फ्लैक्चुएशन होगी तो उसका सेफ्टी ये होता है कि वो उसने तीन मिनट बाद आगे करंट सप्लाई करना होता है।
कैपेसिटर हमने ऊपर।
ये हमने ऊपर फिक्स कर दिया है बॉडी के साथ ही। अब हम इसका जो है रिले बॉक्स लगाएंगे। रिले बॉक्स लगाने के बाद हमारी वीडियो का होता है इख्तिताम जी। बहुत बहुत शुक्रिया आपका कि आपने हमारा साथ दिया। अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है तो आप इसको ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा और अच्छे अच्छे कमेंट कीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।